हेलो एब्रिवन वेलकम टू माई चैनल मानी पंक क्या आप भी सिल्वट्टा पे मसाला पीश पीश करके परिसान हो चुके हैं क्या आप आपके भी हाथों में दर्द रहता है सिल्वट्टा पे मसाला पीशने के कारण तो चलिए मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सॉल यह तु इन वन फंक्शन ब्लेड के साथ आता है और इस Mixer की वन यर की वैरेंटी है अगर एक साल में अगर यह प्रोड़क्त यह देखिए यहां ओन यर की वैरेंटी लिखा हुआ है अगर एक साल के अंदर यह प्रोड़क्ट खराब होता है तो यह आपको फ्री होम सर्v देंगे मतलब कि आपके घर पर आ करके ठीक कर जाएंगे और ये देखिए इसका मॉडल है बजाज GX1 और इसकी MRP तो वैसे 3850 रुपे है पर मैंने इसे 2200 रुपे में खरदा है अपने पास के दुकान से तो चलिए मैं इस लुट के आपको खूभिया बताती हूं कि उस मिकसर की क्या क्या खूभिया है यह वाइट कलर काूकर है हाँ दोस्तों अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो मेरे वीडियो को ज़्यादा के ज़्यादा सेयर करें लाइक करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और साथी कमेंट भी करें यह देखें दोस्तों यह इस तरह से पैक है और ये काफी ज़्यादा देखने में सुन्दर लग रहा है पुरा वाइट कलर का ही ये मिक्सर है मैंसे आप निकाल लेती हूँ उसके बाद आपको दिखाऊंगी यह देखे दोस्तों यह इसका मसीन है और यह काफी जादा सुन्दर लग रहा है दिखने वे क्योंकि यह पूरा वाइट कलर का है और यह देखे यहां पर बजाज का लोगो दिया गया है और साथी यहां पर ओन आफ करने के लिए स्विच दिया गया है और यहां पे और यह देखिए दोस्तों यहां पे रिसेट का एक बटन दिया गया है और साथ ही यहां पे यह देखिए रखने के लिए कितना अच्छा इसमें दिया गया है ताकि यह नीचे भी रहेगा तो कोई दिकत नहीं है रखने के लिए यह देखिए दोस्तों इसकी वा कि आप यह देखने दोस्तों यह नहसके पहला जार है यह दूसरा जार और यह तीसरा जार और यह इस तीनों का लीट धिया गया है इसके सांथ Marcus इस जार में दोस्तों आप मिल्क सेक या फिर छीज्चीत का वेटर तैयार कर सकते हैं इसमें बहुत ही smoothly किसी भी चीज का बैटर या फिर मिल्क सेक या फिर इडली का बैटर अच्छी तरह से तयार हो जाएगा यह देखें दोस्तों यह इसका लीड है और यह काफी smoothly बंद हो जाता है और इसकी जो लीड है यह फाइबर की लीड है और यहां पे यह दिखें रबर कि यह पकरने के लिए भी दिया गया है फाइबर का और इसका भी बॉडी स्टील का है टीछे से ये इस तरह का है इसमें आप कोई भी इंग्रीडियन्ट मसाला आप पीछ सकते हैं जैसे कि हल्दी, धनिया, मिर्ची या फिर दाल वेगरा भी आप इसमें अच्छी तरह से पीछ सकते हैं और यह जो इसका नीचे का जो ब्लेड देख रहा है यह एक मिनट में 20,000 वार भूनेगा इसमें आप चटनी पीछ सकते हैं या पिसी भी चीज का पेस्ट बना सकते हैं यह इसकी भी बॉड़ी स्टील की है और यह भी पीछे से जंटू से नि सी तरह का है यह देखिए दोस्तों अब मैं आपको इसको चला के भी दिखा देती हूं कि इस मिकसर का साउंड कितना है मैं अब आपको इसको चला करके दिखाती हूं कि इसका साउंड कितना है आवाज यह कितना होता है ये देखे दोस्तों एक पे इसका आवाज इतना है दोपे इसका आवाज इतना है मिक्सर तो काफी ज्यादा मुझे अच्छा लग रहा है और इसको देखके ऐसा लग रहा है कि इसमें सभी मसाले अच्छी तरफ से पिस जाएंगे चाहे कोई किसी भी परकार का वो मसाला हो या फिर मिल्क सेख भी अच्छी तरह से इसमें बन जाएगा अगर आपको भी मिक्सर देना है तो आप इस मिक्सर को जरूर खड़ें यह बजाज कंपनी का है इसका मॉडल जी एक्स वन है और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज जादा से जादा से एर कीजिए ओके दो तो थाइंक्यू